16 जनवरी 1681 छत्रपति शिवराय के बाद छह सालों के बाद रायगढ़ पर दूसरा राज्य तिलक होने वाला था। संभाजी महाराज छत्रपति बनने वाले थे। राज्य तिलक के महोत्सव में देश विदेश से लाखों लोग रायगढ़ पर आए थे। भटभिक्षुक, ब्राह्मण, जोगी, कलावंत जैसे हजारों लोग आए थे। राज परिवार से कई रिश्तेदार भी रायगढ़ पर मौजूद थे। राणूबाई को छोड़कर राजकुंवर सखुबाई, अंबिकाबाई ये शंभू राजा के भगिनी शाही महोत्सव के लिए उपस्थित है। शंभू राजे सभा मंडप की तरफ जाने लगे। इतने में प्रवेश द्वार के पास पंद्रह बीस मुसलमान लोग खड़े हुए। राजे उनकी तरफ जाने लगे, तब सोमाजी दत्तो और ज्योताजी ने उन मुसलमानों को पीछे हटाया। चलो पीछे हो जाओ, जाओ महाराज को जाने दो। शुभ मुहूर्त को देर न हो जाए इसलिए महाराज भी जल्दी जल्दी जाने लगे। इतने में शनि स्त्रोत के शब्द उनके कानों पर पड़े। नीलांजनम समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तंड संभूतमम तम नमामि शनैश्चरम। शंभुराजे जगह पर रुक गए। भयभीत स्वर में शनिदेव का स्त्रोत कौन बोल रहा है यहाँ? कौन है अभी इतने संकट में? उन्होंने शनि स्त्रोत बोलने वाले उन गरीब मुसलमानों की तरफ देखा। राजा ने पूछा, कौन कौन हो तुम लोग? महाराज, हम वैसे ब्राह्मण जाति के हैं, कोल्हटकर श्रीबाग हमारा गांव है। हम सबको उस जंजीरा के सिद्धि ने मुसलमान बनाया। महाराज, आप हमें फिर से अपने हिंदू धर्म में लीजिए। हमारे जैसे कई लोग उस सिद्धि ने जबरदस्ती से मुसलमान बनाए हैं। महाराज ने बालाजी पंत को कहा, धर्माचरण मनुष्य की इच्छा अनुसार रहता है। जी बिल्कुल महाराज। इनके समस्याओं पर जल्द से जल्द कार्रवाई करो बालाजी पंत। जैसी आपकी आज्ञा महाराज। अपने महाराज और महारानी शाही मंडप में कब आएंगे, इसकी राह सभी देख रहे थे। मराठों का राज सिंहासन पर दूसरा छत्रपति विराजमान होने वाला है, यही वार्ता दस दिशा में वायु के समान फैल गई थी। राज दरबार की दीवारें महाभारत रामायण के प्रसंग चित्र से सुशोभित बनाई गई थी। रायगढ़ का वह स्वर्ण सिंहासन महाराज की कब से राह देख रहा था। एकाएक दाई तरफ से मंगलवाद्यों का सुर घूमने लगा। साथ साथ ढोल नगाड़े शहनाई का आवाज भी आने लगा। द्वारपाल की आवाज दस दिशा में गूंजने लगी। सावधान, आस्ते कदम, सकल शास्त्र निपुण, विचारशील, धर्मज्ञानी, शास्त्र कोविंद, संस्कृत पंडित, बहुजन प्रतिपालक, क्षत्रिय कुलावतंस, राजाधिराज छत्रपती संभाजी शिवाजी राजे भोसले पधार रहे हैं। और छत्रपति संभाजी महाराज दमदार गति से आस्ते कदम सिंहासन की ओर बढ़ने लगे। बाईस तेईस साल की उम्र, गोरा वर्ण, सतेज आंखें, रुबाबदार बलदंड बाहु, फौलादी सीना, बाज के जैसी नजर। संभाजी राजे सबके आंखों के सामने आए। उनका चेहरा हूबहू शिवराय की तरह, शिवराय की याद दिलाने वाला।
महाराज के साथ उनकी धर्मपत्नी महारानी येसूबाई भी आई। चंद्रमा के जैसा सुंदर मुखड़ा, उन पर सुबह के सूरज जैसा लाल कुमकुम। उनके पीछे ग्यारह बरस के राजाराम महाराज और उनकी धर्मपत्नी जानकीबाई भी और साथ में शंभूराजे की सौतेली माँ सोयराबाई भी वहां पे मौजूद हो गई। आस्ते कदम शंभूराजे स्वराज सिंहासन के पास आए। उन्होंने एक नजर आगे खचाखच भरी हुई जनता की तरफ देखा और दूसरे ही पल सिंहासन की तरफ, और एकाएक शंभूराजा रुक गए। उनके मन में कई विचार गूंज रहे थे। सिंहासन पर बैठे या नहीं? उनको याद आई अपने आजी साहब मासाब जिजाऊ की, अपने पिताश्री शिवराय की। उनकी आंखें नम हो गई। उनको याद आए पन्नालगढ़ पर जो छत्रपति शिवाजी महाराज ने बताए थे वो दो लफ्ज, शंभू, जब तुम्हें अपने पवित्र सिंहासन के पांच सीढ़ियों का दर्शन होगा तब यहाँ के पहाड़ों जैसी इच्छा आकांक्षा का बोझ उठाने की हिम्मत सचमुच आपके बाजू में है? यह प्रश्न जरा खुद को पूछना। केवल जन्माधिकार से नहीं तो इस स्वराज की रक्षा करने का खुद को विश्वास है तो इस मराठी मिट्टी की कसम खा के बिंदास्त सिंहासन का स्वीकार कीजिए। परंतु खुद के क्षमता पर जरा सा भी संदेह है तो सिंहासन के आसपास भटकना भी मत। भगवे वस्त्र धारण करके साधु सन्यासी बनकर निकल जाओ किसी जंगल में। शंभू राजा ने फिर से एक बार अपने प्रजा की तरफ देखा। तब सहस्त्र मराठों के आंखों में अपने राजा के प्रति विश्वास भरा था, मानो कि वो आंखें कह रही थी, हाँ हाँ राजन, आप ही इस सिंहासन के सच्चे वारिसदार हो, आप ही हमारे महाराज हो, आप ही हमारे तारनहार हो। ये विश्वास देखकर शंभू राजा के मन में नवचेतना निर्माण हो गई। गर्व से उनका सीना चौड़ा हो गया। फिर से एक बार उन्होंने सिंहासन की तरफ देखा, तब सिंहासन पर अपने पिता छत्रपति शिवाजी महाराज बैठे हुए थे, ऐसा उनको एहसास हुआ। केवल उस कल्पना से उनके आंखों से आंसू के बूंद सिंहासन पर गिरने लगे। तब शंभूराजे अस्पष्ट शब्दों में कहने लगे, हाँ हाँ आबा साहब, आपके स्वराज का, आपके सिंहासन का, आपके प्रजा का, आपके भवानी तलवार का हम अपने प्राणों से भी ज्यादा ख्याल रखेंगे। जैसे हम कमल के फूल अपने हाथों से तोड़ते हैं, वैसे हमारी गर्दन भी काटने की नौबत आई ना तो भी हम इस स्वराज के लिए हंसते हंसते कुर्बान कर देंगे। इस सह्याद्री पे सीना ताने हुए गढ़ किले किसी के भी हाथ में लगने नहीं देंगे। और पूरे विश्वास और श्रद्धा के साथ छत्रपति संभाजी महाराज स्वराज सिंहासन पर विराजमान हुए। संभाजी राजे स्वराज के दूसरे छत्रपति बने।